और संसल सुरक्षा चूप मामले में फरार आरोफी ललत जा के बारे में दिल्ली पुलस की स्पेशल सेल को बड़ा इंपुट मिला है पुलस को ये पता चला है कि ललत दिल्ली से भाग कर राजस्थान के नीमराना में छिपा है Special Cell की टीम जब नीमराना के गंडाला गाउप पहुंची तो ललित वाहाँ से फरार हो गया इस वक्त Special Cell की दो टीमें ललित जाके पीछे पड़ी हुई है ललित के हिसार में भागने की आश्रंका जिताई जा रही है और इसलिए कई टीमें राजस्थान के नीमराना और हर्याना के हिसार में छापे मारी कर रही है ताकि ललित को जल्ब से जल्ब पकड़ा जा सके संसद में सुरक्षा चूप मामले के आरोपी ललित जाकी एक WhatsApp चैट सामने आई है जिसमें वो किसी को जानकारी दे रहा था इस चैट में वो WhatsApp पर वीडियो को सुरक्षत रखने की बात भी कह रहा था तो ये WhatsApp चैट हम आपको बता रहे हैं जिसमें देखिए कि किस तरीके से ये मीडिया कवरेज देखिए इसको और ये वीडियो भेजा गया है और वीडियो सेफ रखना है ये WhatsApp चैट सामने आया है जिसमें बता रहा है वो ललित को कि वीडियो को सुरक्षत रखना है ललित दरसल ये वीडियो किसी को भेज रहा है और ये काजर है कि कठिक कोई NGO है उसको उसने भेजा है इसमें इसने ये वीडियो भेजा 12 बजकर 51 मिनिट पर मीडिया कवरेज देखिए इसको 12 बजकर 51 मिनिट पर ये मेसेज करता है सामने वाला इसको 3.46 मिनिट पर ये मेसेज करता है ठीक है ललत जी ये वीडियो कहां कहा है यानि कि समकसर एक ये भी हो सकता है कि वो ये वीडियो भेज रहा है उसको पता है ठीक है रफ्तारी हो सकती है कुछ भी हो सकता है इसलिए किसी और को भेज देता हूँ कम से कम ये वीडियो सेफ रहेगा बिल्कुल और न्यूजएट इन इंडिया इस वीडियो की जो ये वाटसप चैट है इसकी पुष्टी नहीं करता है आपको ये बता दें कि ललत की वो आरूपी है जो अभी फरार चल रहा है इसी ने जो कल संसद में सुरक्षा में बड़ी चूक होती है इसी ने वीडियो बनाया था और फिर ये सब के मोबाईल ले करके ललत फरार भी हो जाता है हाला कि ये अब वाटसप चैट सामने आया है आपको एक बार फिर से बता दें कि न्यूजएट इन इंडिया तारीक दरतारीक जून 2022 यानि कि पिछला साल सभी आरोपी करीब देर साल पहले मैसूर में मुलाकात करते हैं इसके बाद मार्च 2023 नो महीने बाद एक बार फिर सभी आरोपी मिले मार्च 2023 में संसद में अराज़कता फैलाने का इन्होंने प्लैन बनाया था और उसके बाद मार्च 2023 में ही बजट सत्र के समय मनुरंजन डी बैंगलूरू से दिल्ली आया मार्च 2023 में मनुरंजन डी ने विजिटर पास बनवाया उस दौरान भी और वो संसद भवन के अंदर आता है रेकी करता है देखता है समझता है चीज़ों को और मार्च 2023 में ही मनुरंजन डी को पता चला कि जूतों की ठीक से जाच नहीं होती ये पॉइंट उसने पकड़ लिया जुलाई 2023 में सागर जोकी लखनव का है जो उस दिन महापर सदन में नीचे कूदा था वही लखनव से दिल्ली आया लेकिन संसत्भवन के अंदर उसको एंट्री नहीं मिल पाई थी उसको पास नहीं मिला उसके बाद जुलाई 2023 में सागर ने संसत्भवन के बाहर की रहकी की थी अंदर नहीं गया 10 दिसंबर सभी आरोपी दिल्ली पहुँचे मनरंजन फ्लाइट से दिल्ली आया था 10 दिसंबर ललिज्जा समेट सभी आरोपी गुरुग्राम में विकी और व्रिंदा के घर पर मुलाकात करते हैं और 10 दिसंबर को ही अमोल शिंदे महराश्ट्र से कलर वाले पटाके लेकर आया था 13 दिसंबर सागर ने यानिकी कल की ये तारीक है सागर ने सुभा करीब 9 बजे सांसत प्रताप सिम्हा के पीए से पास मांगा 13 दिसंबर को ही सभी आरोपी इंडागेट पर मिले अमोल ने सभी को कलर वाले पटाके बांटे कल यानिकी 13 दिसंबर सागर शर्मा मनरंजन डी दोपहर 12 बजे संसत के अंदर दाखिल होते हैं अमोल और नीलम संसत के बाहर हंगामा कर रहे होते हैं उसी वाक्त ललिज जाने वीडियो बनाया और 13 दिसंबर जैसे ही हंगामा हुआ ललिज सब के मोबाइल पोन लेकर परार हो गया